आगामी विधानसभा और लोकसभा चुनाव को लेकर BJP पूर्ण रूप से अब एक्टिव नजर आ रही है, जिसको लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए जो है तीनों राज्यों के तमाम नेताओं के साथ में जुड़े और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए प्रशिक्षण शिविर का आयोजन किया गया। इसको लेकर कौन सी मुख्य चीज़ों के ऊपर काम करना और भाजपा अब जो आने वाले चुनाव के अंदर किस रूप से कार्य करेगी, कौन से विशेष मुद्दे होंगे जिनको लेकर चुनाव लड़ेगी, इन तमाम मुद्दों के ऊपर बातचीत करने के लिए हमारे साथ में लक्ष्मीकांत भारद्वाज हमारे साथ साथ में हैं। लक्ष्मीकांत जी, आज जो है तीनों राज्य के चुनाव को देखते हुए, लोकसभा और राज्यसभा चुनाव को देखते हुए जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने खुद जो है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए प्रशिक्षण दिया है। किन मुद्दों पर इस पर बातचीत हुई और किन को लेकर जो है आने वाले चुनाव में BJP एक्टिव होकर नजर काम करेगी?
देखिए, पार्टी की जो अपनी ताकत है, जो हमारे बूथ स्तर के कार्यकर्ता हैं, पन्ना प्रमुख हैं, उनकी साथ संभाल के लिए, उनके और विस्तार के लिए प्रशिक्षण में हमारे जो विस्तारक गए हैं उनको आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने संबोधित किया है। हम लोग समय समय पर उनका अभ्यास वर्ग भी करते हैं, उनका प्रशिक्षण भी करते हैं और नीचे जाकर वो अपने पन्ना प्रमुख, विस्तारक जो हमारे बूथ के कार्यकर्ता हैं, उन सब लोगों की साथ संभाल, उनके उनके लिए पार्टी के लिए जो अधिकतम योगदान हो सकता है उसकी तैयारी के लिए हमेशा हमारे ये चलते रहते हैं। अभी क्योंकि चुनावी राज्य हैं और चुनाव बिल्कुल पास में है, इसलिए हमारी पार्टी के लोग सब लोग उन नीचे तक गए हैं। आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने उन सब लोगों को संबोधित किया है। इशू पार्टी का अपना काम है, नरेंद्र मोदी जी की सरकार के नौ साल के काम है, जिनको लेकर सब लोग नीचे तक जा रहे हैं, बट बाकी के बाकी बाकी कार्यकर्ता भी जा रहे हैं और जो विस्तारक हैं वो भी जा रहे हैं। नौ साल की अपार उपलब्धियां हैं देश भर की, उन उपलब्धियों को नीचे तक पहुंचाने का काम भारतीय जनता पार्टी के नेता से लेकर कार्यकर्ता सब लोग कर रहे हैं। और जो Rajasthan की सरकार की विफलता है, जिस Rajasthan की सरकार ने अराजकता और अपराध की दुनिया Rajasthan को बना दिया है, उसको लेकर उसको जनता के जनमानस में जो एक विरोध का स्वर कांग्रेस को लेकर है, हम उसको भी लोगों के बीच में उनको बता रहे हैं कि पिछले साढ़े चार सालों में Rajasthan की कांग्रेस पार्टी की सरकार ने किस तरह का वातावरण एक शांत राज्य में बनाया है, उसको भी जनता के बीच में हमारे कार्यकर्ता लेकर जा रहे हैं।
कितने लोग इस जो है इस वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए जरिए जुड़े और कितने कार्यकर्ता अब जो आने वाले समय के अंदर जो है ग्राउंड के ऊपर नजर आएंगे, क्योंकि BJP की हमेशा रणनीति रही है, जब भी चुनाव सामने आता है तो ग्राउंड जीरो से काम करना शुरू कर देती है। तमाम पार्टियां भी इसी विषय को लेकर काम करती है, लेकिन BJP इस बार कितनी एक्टिव नजर होकर काम काम करने वाली है?
देखिए, हम कैडर बेस्ड पार्टी हैं और 24 घंटे तीन सौ पैंसठ दिन जनता के बीच में सक्रिय रहने वाला दल है, तो हमारे कार्यकर्ता तो हमेशा सक्रिय रहते ही हैं। और मैंने जैसा आपको पहले भी कहा, पन्ना प्रमुख से लेकर बूथ इकाइयों से लेकर प्रदेश और देश तक हमारी पार्टी का एक नेटवर्क है जो लोगों के बीच में हमेशा काम करता है और उन्हीं के माध्यम से हम अपने सारे कामों को अंजाम देते हैं, जिसमें चाहे केंद्र सरकार की उपलब्धियां हो, भले ही चाहे किसी विरोधी सरकार की जो विफलताएं उनको उनको लेकर जाना हो, तो उसी के तहत ये कार्यक्रम है। और Rajasthan के प्रत्येक मंडल में ये कार्यक्रम आयोजित हुआ है, जहाँ पर प्रमुख लोगों ने हिस्सेदारी की है, वहाँ के कार्यकर्ताओं ने हिस्सेदारी की है। और जो हमारे अभियान चल रहे हैं, उन अभियानों को गति देने के लिए जो और विस्तार की योजनाएं उनमें हो सकती है, उसकी चर्चा भी उसमें हुई है। निश्चित रूप से आप ये मानकर चलिए कि भारतीय जनता पार्टी अपने कार्यकर्ताओं के दम पर पन्ना प्रमुख, बूथ, मंडल, जिला और प्रदेश के जो हमारी टीम है, हमारे कार्यकर्ताओं का नेटवर्क है, उसके दम पर हम Rajasthan में चुनाव लड़ने वाले हैं और इसलिए Rajasthan में हमारी ये जो इकाइयाँ हैं उनको मजबूत करने का काम है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तीन तलाक जो नियम लेकर आए हैं, जिसको लेकर बहुत सारे लोग खुश हैं, लेकिन इसको लेकर तमाम लोग ऐसे भी हैं समुदाय के जो इसको लेकर कहते हैं कि ये ठीक कानून नहीं बना। इसको लेकर भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने खुलकर बात की। उन्होंने कहा कि जो लोग इसके विपक्ष में बात करते हैं वो लोग कहीं ना कहीं वोट बैंक के भूखे हैं, वोट बैंक के लिए काम करते हैं।
देखिए, नरेंद्र मोदी जी तो विश्व नेता हैं और बार बार उन्होंने ये सिद्ध किया है, दुनिया ने बार बार उनको अपना नेता माना है। दुनिया के दो देशों के बीच में विवाद होता है तो वो एक निर्णायक की भूमिका में नरेंद्र मोदी जी को याद करते हैं। पूरी दुनिया में उनका सिक्का चलता है एक एक नेता के रूप में। और देश में उन्होंने जिस तरह के कीर्तिमान स्थापित किए हैं, जो जो सदियों से लटके हुए मुद्दे थे उनका हल निकालना, देश के विकास को एक लंबी लंबी यात्रा के साथ लेकर जाना, देश के जो आंतरिक मुद्दे हैं उनको उठाना, उसी में एक तीन तलाक का इशू है। तीन तलाक एक अभिशाप है, ये सारी दुनिया मानती है। जितने मुस्लिम कंट्री हैं दुनिया भर के, उनमें किसी मुस्लिम कंट्री में तीन तलाक का कानून है ही नहीं, तीन तलाक कोई होता ही नहीं है। लेकिन भारत जैसे देश में जहाँ पर इस तरह की परंपरा कभी रही नहीं है, वहाँ तीन तलाक को लेकर अगर बातें आज भी होती हैं तो इससे बड़ा दुर्भाग्य कुछ हो नहीं सकता है। और नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने तो मुस्लिम बहनों को न्याय देने के लिए इसको ख़त्म ही कर दिया। और आज भी कुछ लोग इसके विरोध में खड़े हैं तो वो रूढ़िवादी लोग हैं, वो वो लोग हैं जो महिलाओं का विकास नहीं चाहते, वो वो लोग हैं जो महिलाओं को दबा कर रखना चाहते हैं। लेकिन भारतीय जनता पार्टी की सर्व भवन्तु सुखिनः की जो हमारी सोच है और ये जो सबका साथ सबका विकास का नारा है, उसके अंतर्गत ऐसे लोगों के लिए कोई स्थान नहीं है। इसलिए तीन तलाक का जो कानून है मोदी सरकार बना चुकी है। आज मुस्लिम महिलाओं को उसमें न्याय मिलने लगा, बहनों को उसमें न्याय मिलने लगा है। और एक किसी भी स्थिति में ये उन लोगों की जो भावना है जिसमें वो लोग उनका विरोध करते हैं, उनकी कोई वॉइस आज भारत में बची नहीं है।
इतना सब कुछ करने के बावजूद भी जो है विपक्ष की पार्टियां तो आज तक यही कहती आ रही है कि जो है BJP वो विपक्ष समुदाय का, इस समुदाय का जो है शोषण करती आ रही है, मुस्लिम समुदाय का शोषण करती आ रही है।
<laughs> ये तो देखिए, मुस्लिम समुदाय के लोग आज खुलकर जिस तरीके से बात करने लगे हैं तो वो लोग ज़्यादा अच्छे तरीके से बता सकते हैं कि कौन उनका सत्तर साल से शोषण कर रहा है। अगर हम शोषण कर रहे होते तो जो साठ साल से जो सरकार चला रहे थे उनको सच्चर कमेटी की जो रिपोर्ट उन्होंने, सच्चर कमेटी उन्होंने ही बनाई और उस कमेटी की जो रिपोर्ट आई उस रिपोर्ट में क्या क्या लिखा हुआ है उनका आँख खोलने के लिए काफ़ी है। सच्चर कमेटी जो बनी पैंसठ साल की आज़ादी के बाद यूपीए की सरकार ने बनाई और उस सच्चर कमेटी की जो रिपोर्ट आई उसमें मुस्लिम की जो स्थिति है, उनके रहन सहन, खान पान, शिक्षा, पढ़ाई, नौकरी, इन सब में उनकी जो भूमिका है वो अगर आप देखेंगे तो आपको पता लगेगा कि केवल शोषण करने का काम उस वक्त की शासन करने वाली पार्टियों ने उनके बीच में किया है। मैं आपको बता रहा हूँ कि जहां मुस्लिम बहुल क्षेत्र है बंगाल, जहां भारतीय जनता पार्टी कभी एक दिन के लिए भी शासन में नहीं आई, वहां मुस्लिमों की क्या स्थिति है आप देख जाकर देख लीजिए। समाज की मुख्य धारा से भी वो कटे हुए हैं। क्या उनकी आर्थिक स्थिति है, क्या उनकी सामाजिक स्थिति है, क्या उनकी शैक्षिक स्थिति है। और जहां अड़तीस वर्षों से भारतीय जनता पार्टी का शासन है, उस गुजरात में जाकर देख लीजिए कि मुस्लिमों की जो पर कैपिटा इनकम है वो पूरे देश में सबसे ज़्यादा है। तो भारतीय जनता पार्टी तो सबका साथ सबका विकास इस नारे के साथ, इस मूल भावना के साथ पहले दिन से काम करती है। उसमें ना हिंदू है ना मुस्लिम है, उसमें देश के नागरिक हैं। जो लोग इस तरह की बातें करते हैं वही लोग इसका शोषण करते हैं।
Rajasthan की बात करें तो लगातार Rajasthan सरकार के ऊपर BJP द्वारा तमाम आरोप लगाए जा चुके हैं। यहाँ तक कि जल जीवन मिशन योजना के तहत भी तकरीबन बीस हज़ार करोड़ रुपए का घोटाला, उसके बाद में खनन विभाग के लिए तकरीबन सड़सठ हज़ार और नौ सौ करोड़ रुपए का घोटाला, तकरीबन देखा जाए तो अगर आंकड़ा निकाल जाए एक लाख करोड़ रुपए के आरोप लगाए जा चुके हैं। और इसके बावजूद भी कांग्रेस यही कहती है, जिस, जिस मामले में एफआईआर भी दर्ज नहीं हुई वर्तमान में, लेकिन इसके बावजूद भी कांग्रेस सरकार के अंदर ये कहा जाता है, मुख्यमंत्री गहलोत कहते हैं कि ऐसे लोगों को जीरो टॉलरेंस होगा जो किसी भी प्रकार का भ्रष्टाचार के आरोप में सम्मिलित पाए जाते हैं।
मुख्यमंत्री ashok gehlot Rajasthan की जो महाभ्रष्ट सरकार है उसके मुखिया हैं और वो इसे अछूते नहीं है। उनकी सरपरस्ती में Rajasthan लूटा जा रहा है और Rajasthan को लूट कर वो दिल्ली में अपने बैठे आका हैं, उनका घर भर रहे हैं। ये जितने देश भर में यात्राएं, पाखंड, प्रोपेगेंडा, जो रीलॉन्चिंग, जिस पैसे, जितना पैसा खर्च हो रहा है वो सब Rajasthan से लूटा हुआ है। Rajasthan में ऐसा कोई क्षेत्र नहीं बचा जिसमें कांग्रेस ने लूट में कमी छोड़ी हो। आप देखिए, ये जो आपका भी जल जीवन मिशन की बात आई है जिसमें बीस हजार करोड़ का घोटाला सामने आया है तथ्यों के साथ। भारतीय जनता पार्टी के सांसद डॉक्टर किरोड़ी लाल मीणा रिपोर्ट लिखाने थाने में गए। आप अगर सच्चे थे तो आपने रिपोर्ट क्यों नहीं लिखी? आप इन्वेस्टिगेशन कर लेते। लेकिन आप ये मानकर चलिए कि आपकी नीयत, आपको पता है कि अगर इन्वेस्टिगेशन होगी तो उसमें आपके लोग पकड़े जाएंगे, इन्वेस्टिगेशन होगी तो उसमें आप ही के नेता पकड़े जाएंगे, इसलिए आपकी कोई मंशा इसको रोकने में है नहीं। और ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट कहती है कि पिछले चार साल से भ्रष्टतम राज्यों के मामले में Rajasthan पूरे देश में नंबर एक पर है। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट करिए, हम नहीं कह रहे। तो आप ये मानकर चलिए, Rajasthan में मैं आपको लिख कर दे रहा हूं, Rajasthan का ऐसा कोई विभाग नहीं है जहां भ्रष्टाचार नहीं है। जयपुर पुलिस कमिश्नरेट के किसी थाने में अगर आपकी जमीन पर किसी ने कब्जा कर लिया, आप मुख्यमंत्री का फोन करा लीजिए, बिना पैसे दिए रिपोर्ट दर्ज नहीं होती। तो आप इस, इस स्तर, इस स्तर तक भ्रष्टाचार को ले जा चुके हैं, जनता को लूट रहे हैं दोनों हाथों से। साढ़े चार साल में सैकड़ों प्रकरण सामने आ चुके हैं। आपके खुद के पूर्व मंत्री और वरिष्ठ विधायक भरत सिंह आपके खान मंत्री के खिलाफ लगातार मोर्चा खोले हुए हैं, पत्र पर पत्र लिखे जा रहे हैं, उनकी शाही खत्म हो गई बेचारों की, और आपके, आपके सर पे कोई जू नहीं रेंग रही। एक के बाद एक आपके लोग, आप राजेंद्र गुढ़ा क्या बोल रहे हैं? राजेंद्र गुढ़ा बोल रहे हैं आपकी सरकार के मंत्री हैं, आपकी सरकार का मंत्री जो सरकार का हिस्सा है वो आपको कह रहे हैं कि Rajasthan देश में सबसे भ्रष्ट राज्य है। आपका मंत्री कह रहा है, किसी प्रमाण की जरूरत है इसके लिए?
तो जो Rajasthan आपने लूटा है वो किसी से छुपा हुआ नहीं है। ये 50% कमीशन की सरकार है। यहाँ एक रुपए का काम कराना हो तो 50 पैसे कांग्रेस पार्टी के सिस्टम में देने पड़ते हैं। और इसीलिए हम बार बार आपको कह रहे हैं कि देश का सबसे भ्रष्ट राज्य कांग्रेस पार्टी की सरपरस्ती में आज Rajasthan है।
कानून व्यवस्था की बात करेंगे क्योंकि कानून व्यवस्था देखते लगातार धर्मांतरण के धर्मांतरण के मामले आ रहे हैं सामने। यही अभी जो खबर आ रही है बाड़मेर से, कांग्रेस के नेता की ही गला काटकर हत्या कर दी जा रही है, अभी जो सामने आ रही है, किस तरह से देखते हैं इसको?
देखिए, ये घटना बाड़मेर की है, फार्म हाउस पे बैठे थे और उनको मार दिया। कांग्रेस पार्टी के खुद के नेता हैं, कोई सुरक्षित नहीं है। कन्हैयालाल जी सुरक्षा मांगने गए थे Rajasthan की सरकार से, गला काट दिया दिन दहाड़े, सरकार बचा नहीं पाई। पुलिस से सुरक्षा मांगने गए थे उसके पहले। योगेश जाटव को पीट पीट कर मार दिया, हरीश जाटव को पीट पीट कर मार दिया, कृष्णा वाल्मीकि को पीट कर पीट पीट कर मार दिया, चिरंजी लाल सैनी को पीट पीट कर मार दिया, संत विजय दास जी को आत्मदाह करना पड़ा। ये Rajasthan कांग्रेस पार्टी की सरपरस्ती में अपराधिस्तान बन चुका है। 10 लाख से ज़्यादा एफ I R, एक लाख नब्बे हजार से ज़्यादा महिला अत्याचार के मुकदमे, जिसमें तीस हजार से ज़्यादा मुकदमे दुष्कर्म के हैं। आप सोचकर देखिए, बच्चों की तस्करी में देश में नंबर वन, साइबर क्राइम में देश में नंबर वन, रेप में नंबर वन, महिलाओं पर अत्याचार के मामले में नंबर वन। एनसीआरबी का डाटा कहता है कि जो लोग बेरोजगारी के कारण आत्महत्या करते हैं उसके मामले में Rajasthan नंबर वन है। तो आप कहाँ दलितों पर अत्याचार में नंबर वन हो, तो आप कहाँ बातें करने निकले हो? Rajasthan जैसा शांत प्रदेश, इसको आपने लालू मुलायम का बिहार बना दिया, यूपी बना दिया। आप कल्पना करके देखिए कि Rajasthan जिसको पर्यटक देश में जो तीन पर्यटक विदेश से आते थे उसमें एक पर्यटक निश्चित रूप से Rajasthan आता था। आज पर्यटन की स्थिति क्या है प्रदेश में आपके इस लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन के कारण? आपने पूरे प्रदेश में कानून व्यवस्था को इस कदर पटरी से उतार दिया है कि लोग डरने लगे आज Rajasthan आने में। Rajasthan की इमेज को कलंकित किया आपने, और Rajasthan की जनता इस अपराध के लिए आपको कभी माफ नहीं करेगी। आपने Rajasthan जैसे राज्य के माथे पर जो कलंक लगाया है, Rajasthan की जनता इसका सूचा जवाब देगी।
दुष्कर्म की बात हुई, रेप की बात की, लगातार मामले बढ़ रहे हैं। खाजू वालों की घटना यही नहीं, Rajasthan में नहीं देश भर में जिसकी चर्चाएं रही, इंटरनेशनल मीडिया में जो खबरें चली, परिवार बयान देता है कि इस पर कार्रवाई होनी चाहिए, मुआवजे की बात भी करता है, लेकिन अगले दिन बयान बदल दिया जाता है कि ना हमें कार्रवाई चाहिए और ना ही किसी प्रकार का न्याय।
ये सबसे बड़ा गुंडा तंत्र तो इस सरकार में पुलिस है। आप, मैं आपको कह रहा हूं कि Rajasthan में पुलिस के दम पर जनता पर अत्याचार करने का काम कांग्रेस पार्टी के ने सरकार ने जिस कदर किया है वो किसी से छुपा हुआ थोड़ी है। आप देखिए ना, रोज दृश्य सामने आ रहे हैं। कल घरसाना में एक महिला को पुलिसकर्मी पीटते हुए ले जा रहे हैं, आप सोचिए। आप ये अजमेर में कल एक पुलिसकर्मी वहां बेचारे ठेले वाले को मार रहा है। मैं कह रहा हूं कि Rajasthan में बेलगाम है सिस्टम।
सिस्टम बेलगाम है और इसलिए बेलगाम है कि भ्रष्टाचार का तांडव जो सरकार ने मचा रखा है, सबको उगाई का ठेका दे रखा है। मैं जब आपको यहां तक कह रहा हूं कि Rajasthan के बाहर की स्थिति तो छोड़ दीजिए, जो राजधानी है जहां मुख्यमंत्री बैठते हैं, उस पुलिस कमिश्नरेट में किसी थाने में आप बिना पैसे दिए मुकदमा दर्ज नहीं करा सकते। ये आलम है राज्य का। तो उस उस दौर में आप किससे न्याय की उम्मीद करेंगे? पूरा सिस्टम ही जब भ्रष्ट है, पूरा सिस्टम ही जब करप्ट है, तो आप किससे न्याय की उम्मीद करेंगे? ये Rajasthan की जनता खुली आंखों से इन सब चीज़ों को देख रही है, हर विभाग में देख रही है। पीडब्ल्यूडी में जिस तरह का करप्शन है, खान में जिस तरह का करप्शन है, जल जीवन मिशन में आपने जिस तरह का करप्शन किया है, सड़कों के निर्माण में जिस तरह का करप्शन आप लोगों ने किया है, हर विभाग में आपका जो करप्शन है Rajasthan की सरकार ने, जनता ने देखा है। अपराध की स्थिति तो यह है कि आज मुख्यमंत्री के घर से सात किलोमीटर दूर वैशाली नगर थाने में एक बलात्कार पीड़िता दस साल के बच्चे के सामने खुद को आग लगाकर जिंदा जलकर मर गई क्योंकि न्याय नहीं मिला। कितने उदाहरण हैं। पड़ोस के दौसा जिले में एक आदिवासी महिला अपने घर से निकलती है, दिन दहाड़े उसका अपहरण होता है, उसके साथ गैंगरेप होता है, जिंदा जला दिया जाता है तेजाब से और जो जलाकर कुएं में फेंक दिया जाता है। आप कितनी घटनाओं की बात करेंगे। गीता देवी आप हमारे जमवारामगढ़ की बुजुर्ग महिला, दोनों पैर काट कर कड़े निकाल कर लोग ले गए। आज तक आप पता, अपराधी पकड़ना तो बहुत दूर की बात, आप तक ये पता नहीं कर पाए कि किया किसने। क्या जरूरत है? आप सोचिए, आपने एक एक एसपी के कलेक्टर के दस दस बार ट्रांसफर कर दिए। जयपुर पुलिस कमिश्नर पिछले पांच साल से यहीं क्यों जमे हुए? सवाल है ना। आपने एक एसपी कलेक्टर हर जिले में दस दस बार ट्रांसफर कर दिए, आई आई एस के दस बार ट्रांसफर, आईपीएस के दस बार ट्रांसफर, नीचे की पूरी ब्यूरोक्रेसी के दस बार ट्रांसफर। जयपुर पुलिस कमिश्नर पिछले पांच साल से यहीं क्यों बैठे हुए हैं?
एक तरफ उनके ट्रांसफ़र हो रहे हैं, वहीं दूसरे तरफ शिक्षक है लगातार मांग कर रहे हैं थर्ड ग्रेड के कि उनके तबादले किए जाएं, उसके ऊपर अभी तक कोई चर्चा ही नहीं है। आज चुनाव पास में आया तो अब आश्वासन दिया जा रहा है कि अगले महीने के अंदर, पहले वीक के अंदर ट्रांसफ़र खोलने की उम्मीद जताई जा रही है। वो भी केवल आश्वासन है, उसका भी कोई पुख्ता नहीं है, क्योंकि ऐसे आश्वासन पहले भी कई बार दिए जा चुके हैं, जिसको लेकर जिसके बाद भी कई प्रदर्शन धरने हुए हैं। यहाँ तक शहीद स्मारक आए दिन भरा रहता है उन्हीं शिक्षकों से जो उनको होना चाहिए क्लास में, लेकिन सड़कों पर नजर आते हैं कि ट्रांसफ़र कर दिया जाए।
देखिए, वो शिक्षक बरसों से दूसरी लंबे अपने घर से लंबी जगह पे पोस्टेड हैं और जो बाकी के ट्रांसफर हुए हैं ये तबादले उद्योग है एक तरीके का, पैसे लेकर तबादले होते हैं। ये मैं नहीं कह रहा हूँ। जब शिक्षा मंत्री गोविंद डोटासरा थे और उन्होंने शिक्षकों को सम्मानित किया, जो सम्मानित होने वाले शिक्षक हैं उनसे मुख्यमंत्री जी ने पूछा कि आपसे तबादलों के पैसे लिए जाते हैं कि नहीं लिए जाते, तो दो बार कुर्सी पर खड़े होकर एक स्वर में सबने कहा कि हमसे तबादलों के पैसे लिए जाते हैं शिक्षा मंत्री के मौजूदगी में। ये शिक्षकों ने कहा।
तो शिक्षकों के वो कहने के बाद अब इनकी हिम्मत नहीं हो रही उन शिक्षकों से तबादलों के पैसे लेने की, इसलिए ये उनको टाले जा रहे हैं। मार्च में घोषणा की थी इस महीने से करेंगे, नवंबर में घोषणा की थी उस महीने से करेंगे, अब जुलाई में घोषणा की थी इस महीने से करेंगे, लेकिन हो कुछ नहीं रहा है। अब ये क्या करेंगे, तीन महीने की तो उनकी सरकार है, जो करेगा जो कुछ करेंगे आने वाली सरकार करेगी। एक सिस्टम बनाएंगे, एक पूरी तरीके से तबादला सिस्टम होगा और उसके तहत भारतीय जनता पार्टी की सरकार इन सब कामों को करेगी।
आखिरी सवाल भारद्वाज जी, लगातार धर्मांतरण एक बड़ा विषय बन गया है जिसको लेकर अभी चार दिन पाँच दिन पहले सीकर से मामला सामने आया है। ऑनलाइन गेमिंग के जरिए जो है जुड़े और जिसके बाद में उसे शादी करने की गुहार लगाई जाती है और उसके बाद में धर्मांतरण का मामला वो बनता है, लेकिन उससे पहले पुलिस की नज़र उस पर जाती है, लेकिन उस मामले को सुलझा दिया जाता है। परिवार गुहार लगाता है कि न्याय किया जाए, लेकिन अगले ही दो दिन में परिवार बोलता है कि हमें किसी प्रकार का न्याय नहीं चाहिए। पहला मामला ये। लगातार ऐसे मामले कहीं सामने आ रहे हैं जिसके अंदर लड़की के साथ में ज़बरदस्ती की जाती है। अगर धर्म परिवर्तन करने की बात आती है, अगर धर्म परिवर्तन नहीं करना चाहती है तो उसको चाकू से काट दिया जाता है, बेरहमी से मार दिया जाती है, यहाँ तक कि छत्तीस टुकड़े कर दिए जाते हैं, जो कि एक बड़ा विषय है।
देखिए, Rajasthan पहले इन घटनाओं का आदी नहीं था, लेकिन मेवात का पूरा इलाका जिस तरह का है, उस मेवात इलाके में धर्मांतरण, लव जिहाद, इनकी घटनाएं बहुत तेज़ी से कांग्रेस पार्टी के शासन में बढ़ी हैं, क्योंकि इस तरह का अपराध करने वाले जो क्रिमिनल्स हैं उनके खिलाफ सरकार का सरकार की इच्छा शक्ति नहीं कार्रवाई करने की, इसलिए इस तरह की घटनाओं को बड़ा बड़ी तादाद में प्रशंसा मिला और उसके कारण इस तरह के अपराधियों का हौसला बुलंद हुआ। ये अपराधी जिनको सरकार का संरक्षण है वो अलग अलग रूपों में हिंदुओं को परेशान करने का काम करते हैं। करौली दंगों का मुख्य अभियुक्त मतलूफ दो साल हो गए फरार है, कांग्रेस पार्टी का नेता है, सरकार उसको ढूंढ नहीं पा रही, एक, एक क्रिमिनल को नहीं ढूंढ पा रही है। छबड़ा दंगों का मुख्य अभियुक्त Rajasthan के मुख्यमंत्री की जो इफ्तार पार्टी है उसका मेहमान होता है। आप इसी से अनुमान लगा लीजिए कि सरकार का संरक्षण किस कदर है इन लोगों को। जोधपुर में भगवा झंडा उतार के जिस तरह का झंडा वहाँ लहराया जाता है, सरेआम चाकू मार दिया जाता है लोगों को, फिर किस तरह वहाँ एफ I R लोगों के खिलाफ होती है, किस तरह वहाँ कार्रवाई होती है, एक समुदाय विशेष के पीछे पूरी सरकार खड़ी होती है। हरीश जाटव का हत्यारा तीन सौ दो में मुकदमा दर्ज नहीं करते, योगेश जाटव को पीट पीट कर मार दिया, तीन सौ दो में मुकदमा दर्ज नहीं करते। तो उससे पता चलता है कि सरकार का संरक्षण लव जिहाद करने वालों को, लैंड जिहाद करने वालों को, धर्मांतरण करने वालों को, इन सब लोगों को Rajasthan की निकम्मी नकारा कांग्रेस पार्टी का समर्थन है और इसीलिए इस सरकार की दशा ये होने वाली है कि इनकी तेरह सीटें नहीं आएंगी Rajasthan में।
मुख्यमंत्री गहलोत ने तो खुद ने कहा अभी थोड़े दिन पहले कि जो Rajasthan को भाजपा के जो हिंदुत्व का प्रोपेगेंडा नहीं बनने देंगे, बल्कि मुख्यमंत्री खुद जो है कहीं ना कहीं इस विषय को लेकर आवाज़ उठती आई है कि मुख्यमंत्री एक एक धर्म के लिए काम करते हैं। यहाँ तक करौली दंगे की बात की जाए, तमाम विषय हैं ऐसे जहाँ पर जलकर राख हो गए हैं वो लोग, लेकिन आज तक कार्रवाई का कोई ऐसा चीज़ सामने नहीं है जिसके ऊपर मुख्य रूप से कार्रवाई की जाए। भाजपा वहाँ पर खुद पहुँचती है, उस आवाज़ को उठाती है, एफ I R के अंदर दब गई है वो फाइलें और आज मिट्टी जम रही है उनको।
मैंने आपको पहले भी कहा, साढ़े चार सालों से Rajasthan की जनता देख रही है और सीक्वेंस में देखा है। जयपुर में दंगे हुए, एक दो दिन तक एक समुदाय विशेष की भीड़, हजारों लोगों की भीड़ कोहराम मचाती रही, लोगों की गाड़ियां तोड़ी, लोगों के घरों में पथराव किया। आपको आश्चर्य होगा कि 2 जुलाई 2019 की इस घटना में आज तक कोई आदमी गिरफ्तार नहीं हुआ है, आज तक किसी के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हुई है। इससे अंदाजा लगा लीजिए कि एक सरकार किस तरह अपराधियों के पीछे खड़ी है एक समुदाय विशेष के। यहाँ गलता जी जो हमारे हरिद्वार बस जाती है जिसमें लोग अपने पितरों का तर्पण करने के लिए जाते हैं, वो बस यहाँ से गुजर रही थी गलता गेट के बाहर। अस एक समुदाय विशेष के लोग उसमें चढ़े और वहाँ महिलाओं के साथ छेड़छाड़ की, लोगों के साथ मारपीट की बिना वजह, और उसकी वजह से वहाँ दंगे हुए। आप सरकार ने क्या कार्रवाई की है सबके सामने है। यहाँ खजाने वालों को रास्ते में एक समुदाय विशेष ने हंगामा किया, कोहराम मचाया, क्या कार्रवाई हुई सबके सामने है। करौली दंगों के अभियुक्त के खिलाफ क्या कार्रवाई हुई, जोधपुर में क्या कार्रवाई हुई, छबड़ा में क्या कार्रवाई हुई, मालपुरा में पलायन हुआ उसमें क्या कार्रवाई हुई। इन सब का कारण कांग्रेस पार्टी का एक इतिहास है कि वो एक समुदाय विशेष के अपराधियों के पीछे खड़ी है ताकत के साथ, और वो उनके खिलाफ तब तक कार्रवाई नहीं करेगी जब तक उनकी सरकार है। तो Rajasthan की जनता ने साढ़े चार सालों तक इन चीज़ों को देखा है। Rajasthan की सरकार जनता ने वो दृश्य भी देखे हैं जब सालासर में राम दरबार को बुलडोजर से ढहाया, जो राजगढ़ है उसमें ड्रिल मशीन से शिवलिंग को उखाड़ दिया, कठूमर में डेढ़ सौ साल पुरानी गौशाला के ऊपर बुलडोजर चला दिया। Rajasthan की जनता ने सारे दृश्य देखे हैं और साढ़े चार साल के इनके जो कुकर्म हैं वो इनके एक महीने के ढोंग से धुलने वाले नहीं हैं। चुनाव में आप जा रहे हो, जनता आपको सबक सिखाने का मन बना चुकी है, आप ये इस तरह का आवरण बदल रहे हो, कालनेमी बन जाने से लोग आपको महात्मा नहीं मान लेंगे। इसलिए आप ये तय मानकर चलिए कि Rajasthan की जनता ने साढ़े चार साल से आपके जो कुकर्म देखे हैं उसका जवाब देने का समय आ गया और बहुत अच्छी तरह से देने वाली।
हाँ, लगातार लक्ष्मीकांत भारद्वाज हमारे साथ में थे, तमाम विषयों पर बात हुई, यहाँ तक कानून व्यवस्था को लेकर बात हुई और जो जिस प्रकार से एक धर्म के द्वारा मुख्यमंत्री गहलोत द्वारा साथ देना और एक धर्म के लिए बातचीत करना, उसके लिए भी बातचीत हुई। खैर, अभी प्रशिक्षण शिविर की बातचीत कर रहे थे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज Rajasthan और मध्य प्रदेश सहित राज्यों को जो लोग थे, नेता थे, उनसे बातचीत की और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए प्रशिक्षण शिविर के ऊपर बातचीत की। आने वाले समय में चुनाव की रणनीति क्या रहने वाली है BJP BJP की, ये भी देखने वाली बात होगी। लगातार इनके ऊपर BJP एक्टिव होते हुए नजर आ रही है और Rajasthan में चुनाव है। Rajasthan के हाल की बात लक्ष्मीकांत भारद्वाज ने की कि क्या अभी इन दिनों चल रहा है। देखना ये होगा कि अगर BJP की सरकार यहाँ आती है तो इसमें कितना बदलाव होने वाला है और कितनी जो है यहाँ की दुर्दशा जो अभी हो रही है, जैसा कि इन्होंने कहा, उसमें कितने बदलाव होने वाले हैं। मेरे सहयोगी कुलदीप सिंह के साथ में दीपक कुमार, Navtej TV.
देश और दुनिया की हर बड़ी खबर के लिए सब्सक्राइब करें Navtej TV और पल पल के अपडेट्स के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें।
क्योंकि आपकी खबरों का भरोसेमंद साथी है Navtej TV.